आज मैं लेकर आई हूँ यूपी बिहार की thekua ki recipe. इसे छठ पूजा में प्रसाद के रूप में बनाया जाता है, लेकिन ये नॉर्मली आप बना के रख सकते हैं, इसे हेल्दी तरीके से भी बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक कप गेहूं का आटा लिया है। आप ये पूरा गेहूं के आटे से भी बना सकते हैं, बट मैं यहाँ पे मैदा भी यूज कर रही हूँ। तो हाफ कप मैं मैदा डाल रही हूँ, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। और वन फोर्थ कप मैं यहाँ पे सूजी डाल रही हूँ। उसके बाद कोकोनट पाउडर, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अगर इसे हेल्दी बनाना चाहते हैं तो मैदे को हटा सकते हैं। फिर इसे अच्छे से मैंने मिला लिया। मिलाने के बाद यहाँ पे मैं घी डाल रही हूँ, वन फोर्थ कप घी है, क्योंकि ये thekua घी में ही बनता है इसीलिए मैं घी में डाल रही हूँ। बट आप इसको रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं, पर घी में बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। तो उसके बाद अच्छे से इसे मिला लेंगे। देखिए मैंने यहाँ पे अच्छे से मिला लिया है, आटा और मोयन आपस में अच्छे से मिल गया है और हाथों में बन रहा है, यानी परफेक्ट हमारा मोयन पड़ा है। अब इसके अंदर मैं डालूंगी चीनी, तो हाफ कप चीनी है, यहाँ पे साबुत चीनी डाल रही हूँ। इससे क्या होगा कि क्रिस्पी आपका thekua बनेगा। अगर आप इसको पीस के डालना चाहते हैं तो वैसे भी कर सकते हैं, या गुनगुना पानी होता है उसके अंदर आप चीनी को थोड़ी देर के लिए रख दीजिए, उससे आप आटा लगा सकते हैं। उसके बाद इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी को स्प्रिंकल करेंगे, उससे हम डो तैयार करेंगे। हमें पानी बहुत ज़्यादा इसमें नहीं ऐड करना है, बस हल्का हल्का स्प्रिंकल करना है। अब हमारा डो पूरी तरह से तैयार हो गया है। अब हमें छोटी छोटी सी लोई लेनी है पहले इस तरह से, और हमें पहले गोल करना है। हमने यहाँ पे चिकना आटा नहीं लगाया है, इसलिए हमें हल्का हल्का साइड से फटेगा, यानी हमारा परफेक्ट डो तैयार हुआ है। उसके बाद मैंने यहाँ पे टूथपिक लिया है। उसके बाद इस तरह से हमें डिजाइन बना लेना है। अगर आप ये डिजाइन नहीं बनाना चाहते हैं तो आप प्लेन भी रख सकते हैं। चकले बेलन पे बेल के और ग्लास या कटोरी से काट सकते हैं। इस तरह से मैं थोड़ा सा डिजाइन बना दे रही हूँ, क्योंकि छठ पूजा में इस तरह से डिजाइन बना हुआ होता है। तो मैंने यहाँ एक बना लिया, इसी तरह से हमें सारा करना है। मैंने यहाँ सारा कर लिया। उसके बाद तेल को हमेशा लो फ्लेम पे गर्म करना है। गर्म हो जाएगा तो उसके बाद हमें एक एक करके इसके अंदर डाल देना और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखना है। इसलिए लो रखना जरूरी है ताकि ये अंदर से भी पक जाए, नहीं तो ये हाई फ्लेम पे ऊपर से ब्राउन हो जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। उसके बाद हमें एक एक करके पलटना है ताकि जो हमने शुगर को ऐड किया है उससे हम तेल में डालेंगे तो शुगर मेल्ट होगा, जिससे ये टूटने का डर रहेगा। इसीलिए हमें एकदम लो फ्लेम पर एक एक करके हमें इसे पलटना है। एक दो बार पलटने के बाद ये थोड़ा क्रिस्पी हो जाएगा तो ये नहीं टूटेगा। इसे एक बेच को तलने में हमें पाँच मिनट लगा। ये जब ठंडा हो जाएगा तब ये पूरी तरह से क्रिस्पी हो जाएगा और जब हम निकालते हैं तेल से उसमें थोड़ा सॉफ्ट रहता है तो थोड़ा टूटने का डर रहता है, इसीलिए हमें एक एक करके निकालना है। सारे को मैंने इसी तरह से तल लिया है। जब ये ठंडा हो गया तो मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ कितना क्रिस्पी बना है, ऊपर से क्रिस्पी अंदर से सॉफ्ट। ये आप दो सप्ताह तक स्टोर करके रख सकते हैं। अगर thekua ki recipe अच्छी लगी हो तो लाइक करें, नए हैं तो सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए बाय बाय।